हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत फाइलेरियासिस यानी फाइलेरिया। यदि आपका पैर धीरे धीरे मोटा होते होते बहुत ज़्यादा मोटा हो जाए और हेट्राजन, बेनोसाइड फोर्ट, एल्बेंडाजोल, फ्लोरोसिड के इंजेक्शन से कोई भी प्रभाव न पड़े, यानी आपका बीमारी जड़ से समाप्त न हो, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम बार बार बता चुके हैं कि छियासठ साल पुराना फाइलेरियासिस जब ठीक हो गया है तो आपको निश्चिंत होना चाहिए कि कोई भी फाइलेरिया आपको कितना दिन से भी क्यों ना हो, चाहे कितना भी पुराना हो, ठीक ज़रूर हो जाता है। जब पैर फूलने लगता है तो कई लोग फाइलेरिया के कंफर्म होने के लिए जांच करवाना चाहते हैं। उनको लगता है कि जांच में सारा बीमारी का ये क्लियर हो जाता है जांच कराने से कि कौन सी बीमारी है, लेकिन आपको जान के आश्चर्य होगा कि फाइलेरिया का अभी तक कोई भी एथेंटिक जांच अभी नहीं निकला है। फाइलेरिया का कोई भी एथेंटिक जांच अभी तक नहीं निकला है, यानी माइक्रोफाइलेरिया माइक्रोफाइलेरिया का भी जांच कराएंगे तो फाइलेरिया आपका पैर तो फूला रहेगा, लेकिन जांच में निगेटिव दे देगा। कोई कहेगा कि अमावस्या के दिन आप जांच कराइए तब आपका ये फाइलेरिया आएगा, इसके आप चक्कर में न रहे। हम आपको एग्जैक्ट यानी पॉइंट टू पॉइंट बता देंगे, जिससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि फाइलेरिया ही है आपको, दूसरा और कोई बीमारी नहीं है। पैर आप तो इतना फूल जाएगा, जब पैर आपका ज़्यादा फूला रहता है, पैर जब ज़्यादा फूला रहे तो किसी को समझ में आ जाता है कि फाइलेरिया है, बुचेरिया बैंक्रॉफ्टिल है, यानी हाथी पांव है। लेकिन जब पैर आपका कम फूला रहता है उस समय ही किसी को समझ में नहीं आता है कि ये बीमारी कौन सा है। फाइलेरिया जो है आपको सुबह में सुबह में जब भी आप चलना शुरू करेंगे तो आपको चला नहीं जाएगा। कुछ देरी के बाद चलने लगते हैं, उसके बाद में आपका सुबह से लेकर के शाम तक पैर फूलता है और रात में कभी नहीं फूलेगा। और उसके भी शुरुआती लक्षण देखें तो पैर जब आप कुर्सी से लटका कर या पलंग से लटका कर बैठेंगे, उस समय में पैर आपका फूल जाता है। ये फाइलेरिया का लक्षण है। और फाइलेरिया एक पैर में भी हो सकता है, दोनों पैर में भी हो सकता है, एक हाथ में भी हो सकता है, दोनों हाथ में भी हो सकता है। फाइलेरिया का जब अटैक होता है तो या तो पैर पर होगा पहले, पैर फूलेगा, या उसके बाद में हाइड्रोसिल स्क्रोटम फूल सकता है अथवा आपका हाथ फूल सकता है। ये अचानक आपका पैर फूले या हाइड्रोसिल फूले या हाथ फूले तो ये सारे फाइलेरिया के लक्षण हैं। फाइलेरिया में सबसे बड़ा चीज़ वही होता है जो दिन में पैर फूलेगा, रात में नहीं फूलेगा, इसका खास पहचान है। हार्ट का भी बीमारी में पैर आपका फूल सकता है, लेकिन सभी में अंतर है। जो हार्ट यदि आपको है तो उसमें यदि दमा नहीं भी है, या ध्यान रखिएगा, लाखों मरीजों का जान बच सकता है लक्षण जानने के आधार पर। कई बड़े बड़े डॉक्टर, हम छोटे मोटे डॉक्टर का चर्चा नहीं करते हैं, बड़े बड़े डॉक्टर भी चुक जाते हैं हार्ट के बीमारी को पकड़ने में और फाइलेरिया के बीमारी को पकड़ने में। सूजन क्यों है उनको समझ में ही नहीं आता है। लेकिन हम इतना क्लियर बता देंगे कि आप कहीं भी डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हैं और अपने बीमारी का वकालत कर सकते हैं। क्लियर आपको समझ में आएगा कि कौन बीमारी है। यदि दम फूले, दमा न हो, खांसी भी न हो, यानी चेस्ट फेफड़े का कोई भी बीमारी न हो, उसके बाद में हमेशा मरीज का दम फूलता रहे और पैर फूल जाए, बिना दमा का दम फूले, रात को रोगी सो नहीं पाए, सांस नहीं ले पाते हैं लोग, कई तकिए का तकिए का प्रयोग करते हैं, दो तीन प्रयोग करते हैं, ऐसे ही रात भर जगे रहते रहते हैं।
ऐसे भी रात भर जगे रहते हैं और सांस बहुत ज़्यादा उनको फूलता है तो समझिए कि उनको हार्ट का प्रॉब्लम है। और फाइलेरिया में ऐसा कुछ नहीं होता है कि उनको दम फूलेगा। फाइलेरिया में किसी किसी को स्नेफिलिया होते देखा गया है और ये बीमारी आगे बढ़ेगा तो लेडीज है, औरत है, तो छाती में उनको ब्रेस्ट में यानी कि गिल्टी हो सकता है और किसी किसी का आँख लाल हो सकता है। आँख क्या होगा? लाल हो जाएगा। और जब फाइलेरिया का अटैक करेगा तो या तो पैर फूलेगा या हाइड्रोसिल फूलेगा या हाथ फर, हाथ फूल सकता है, बाएं हाथ या दाएं हाथ। किसी किसी का फाइलेरिया का जब अटैक होता है तो केवल हाथ फूलेगा। इसमें भी कई मरीज, कई डॉक्टर चूक जाते हैं और कहते हैं कि ये हार्ट के मरीज है, लेकिन ये हार्ट डिजीज नहीं है, हार्ट डिजीज नहीं है, फाइलेरिया है। फाइलेरिया में भी अटैक आप फाइलेरिया में अटैक होता है तो फूलता है। और बहुत सारे लोगों को जार बुखार यानी आपको लगेंगे भूत खिलाने, भूत खिलाने लगेंगे। ये फाइलेरिया में जार और बुखार आएगा और शरीर में या पैर में काफ़ी दर्द हो सकता है, उल्टी हो सकता है, सिर दर्द भी हो सकता है। ये सारा लक्षण है। और फाइलेरिया जब आपको आता है तो चमड़े की बीमारी के साथ में भी आता है। पैर आपका काफ़ी, पैर में लाल लाल दाने आ सकता है। और पुराना जब फाइलेरिया आपका हो जाएगा, पुराना पैर हो जाएगा, पैर फूले फूले, तो उसमें से पानी निकलने लगता है। कई लोग फाइलेरिया बहुत ज़्यादा पैर मोटा हो जाता है तो घबरा करके ऑपरेशन करवा डालते हैं, लेकिन ऑपरेशन से भी आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। केरला में लोग जाते हैं, वहाँ पर भी तरह तरह का आपको इलाज दिया जाता है, लेकिन उससे भी आपको कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता है। ट्रिमिंग करते हैं, क्या क्या करते हैं, कभी विशेष हम चर्चा करेंगे। तो फाइलेरिया जो है, यदि आपको मोटा पैर हो गया है, तत्काल आराम के लिए, फिर से सुनिएगा, कई लोग यूट्यूब पर देखते रहते हैं और वो समझते हैं कि दवा को ये कोई डॉक्टर बता दिया, वो बुझ गए कि फाइनल मेरा आपका इलाज हो गया, दौड़ के जाकर खरीद के ला के लगते यूज करने। ऐसा नहीं है, सोच समझ के दवा आपको लेनी चाहिए। इससे हम कभी नहीं बताए हैं कि फाइलेरिया ठीक होगा, बल्कि आपको आराम लगेगा। मोटा चमड़ा हो गया है, टाइट हो गया है तो थोड़ा मुलायम रखेगा, थोड़ा कंट्रोल में रखेगा, लेकिन ठीक करने के लिए आपको इसको पूरा जड़ से समाप्त करने के लिए आपको लंबे समय तक देख रेख में इलाज लेनी पड़ेगी। यानी आपको जैसा तकलीफ होगा वैसा आपको बताना पड़ेगा। कई लड़के लड़कियों का शादी विवाह भी फाइलेरिया की वजह से नहीं हो पाता है। ऐसे रोगी को अब चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपका फाइलेरिया हंड्रेड परसेंट ठीक होगा, क्योंकि चाचा भतीजे का पुराना फाइलेरिया का हमने लाइव किया है। छियासठ साल पुराने उन्नीस सौ अठारह का फाइलेरिया 2020 में जा कर के ठीक हुआ और भतीजे का भी हाथी पाँव ठीक हुआ, हमने लाइव किया है। कई लोग सोचते हैं कि फाइलेरिया जड़ से समाप्त नहीं होता है, वो भ्रम में न रहें। यदि विदेश में आप जाने वाले हैं और फाइलेरिया माइक्रो फाइलेरिया आपको पॉजिटिव आ गया है तो इलाज चलने के बाद में धीरे धीरे निगेटिव हो जाएगा। हेट्राजन, बेरोसाइड फोर्ट, एल्बेंडाजोल या फ्लोरसीड का इंजेक्शन लगाने से कोई फ़ायदा आपको नज़र नहीं आएगा, केवल सिर्फ और सिर्फ केवल कंट्रोल रहेगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत भी फाइलेरिया को शामिल किया गया है, जिससे रोकथाम के लिए तरह तरह की दवाइयाँ दी जाती है, लेकिन उससे भी ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। फाइलेरिया मच्छर के काटने से होता है, यानी बुचेरिया बैंक्रॉफ्ट। मच्छर मच्छर जब काटेंगे तो उनके लार्वा में ये जीवाणु होते हैं, तो मच्छर तो बहुत छोटा होता है और आपके बॉडी में जब काट लिया और बुचेरिया बैंक्रॉफ्टी चला गया, अब वो खा पी करके आपके शरीर में बड़े बड़े हो जाते हैं, बड़े बड़े हो जाते हैं, इसीलिए पैर इतना मोटा होता जाता है और वो अपने परिवार बना लेते हैं और उस पर एंटीबायोटिक का कोई प्रभाव नहीं होता है। शरीर को जब ठीक किया जाएगा तो फाइलेरिया स्वतः ठीक हो जाएगा। इसलिए हेनीमैन साहब ने होम्योपैथिक इलाज का उन्होंने बढ़ावा दिया, उन्हें रिसर्च किया। संपूर्ण मानवता के कल्याण के लिए होम्योपैथिक इलाज से ही ठीक होता है। कई लोग समझते हैं कि कहीं से भी इलाज ले लेंगे तो उनका फाइलेरियासिस ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जो बीमारी जहाँ पर देखा जाता है वहीं पर आपका ठीक होगा। तो अंतर को समझ लीजिएगा तो कहीं पर भी बेवकूफ़ नहीं बनिएगा। कहीं कहीं तो चार साल पाँच साल लगा देते हैं, छः साल दस साल तक ले बीमारी को समझने में ही क्या है क्या है। कई मरीज सोचते हैं कि पैर तो कई बीमारियों में फैलता है, फूल जाता है, यानी किडनी में भी पैर फूलेगा, हार्ट के बीमारी में भी फूलेगा, लीवर में भी फूलेगा, लेकिन जो किडनी का बीमारी होता है उसमें उल्टी जैसा मन, भूख की कमी और पूरे शरीर यानी पैर में और चेहरे शरीर में सूजन आ जाता है किडनी की वजह से, पूरा शरीर फूलता है। लीवर में आपको पेट फूला हुआ नजर आएगा, जॉन्डिस पीलिया, चेहरा और पैर दोनों फूल सकता है। हार्ट के बीमारी में भी आपको हमने बताया कि फूलेगा, हाथ भी फूल सकता है या पैर भी फूल सकता है, लेकिन उसमें दम बहुत ज़्यादा मारता है रोगी। बिना किसी फेफड़े के बीमारी का और रोगी को बहुत ज़्यादा सांस खींचना पड़े, सांस लेने में दिक्कत हो, ये सब हार्ट डिजीज का ये लक्षण है। तो सारा बीमारी साफ साफ लक्षण अपना बताता है। यदि ये सारी जानकारी आपको रहेंगे तो कोई आपको ज़्यादा दिन तक इधर उधर भरमा नहीं पाएगा और महंगे से महंगे जो जांच कराते हैं, जांच भी करानी नहीं पड़ेगी और टू दी पॉइंट इलाज होगा, ज़रूर ठीक होगा। फाइलेरिया का मरीज बहुत सारा पैर मोटा मोटा रहता है और चाहते हैं कि एकदम हमारा बहुत कम समय में ही ख़त्म हो जाए, ऐसा नहीं है। थोड़ा आप जब हमारा ऑनलाइन आप इलाज ले रहे हैं या ऑफलाइन ले रहे हैं, धैर्य रखिए। हम तो प्रमाण देते हैं, प्रमाण देते हैं, प्रूफ के साथ हम आते हैं। कोई भी वीडियो हम बनाते हैं तो उसका पूरा प्रमाण मिलता है। कई लोगों को तो दस दस साल हो गए फाइलेरिया का इलाज लिए और वो ठीक है, अब फिर दोबारा आया भी नहीं। एक मास्टर साहब के लड़के थे, बहुत साल पहले उनका ऑपरेशन का टाइम भी पड़ गया था, आज वो बिल्कुल ठीक है बिना किसी ऑपरेशन का, और हमने ट्रीटमेंट किया है, आज भी ठीक है, कोई दिक्कत उन्हें नहीं है।
और दूध के तरह पेशाब होना, इसको भी लोग हल्के में ले लेते हैं। दूध के तरह पेशाब हो तो ये भी फाइलेरिया का, दूध के तरह पेशाब हो तो ये भी फाइलेरिया का ही लक्षण है, तो इसे हल्के में न ले। तो इतना सारा लक्षण देखने में आता है। तरह तरह का फोटो से आप समझ सकते हैं। अब स्किन डिजीज जैसा हो जाएगा, पैर काला होना शुरू हो गया इनका। अब जब घाव हो जाएगा तो जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेता है। तो कुर्सी पर से पैर लटका दे या पलंग से, बेड से अपने पैर लटका कर आप रखें तो पैर फूलने लगता है। ये सारे फाइलेरिया का लक्षण है। सब पैर फूलने लगता है और यौन क्षमता भी लगातार आपका घटते जाता है। फाइलेरिया में यौन क्षमता लगातार घटते जाएगा और ये एक साथ सारे का ट्रीटमेंट किया जाएगा तो सबके सब बीमारी आपका ठीक होगा। जार बुखार जो आता है, कोल्ड एंड फीवर अटैक करता है, तो आप कई लोग को रजाई भी ओढ़ानी पड़ती है, ढक लेते हैं पूरे बदन को। और आप इस मच्छर को देख सकते हैं कैसे फैलाता है आपको बीमारी। Transmission of filariasis, Culex, Aedes और एनोफिलीज मस्किटो ट्रांसमिट फाइलेरियासिस, इसी के वजह से, इसी के मच्छर के वजह से आपका बीमारी ये फैलता है। ये जब काटेंगे तो बीमारी आपको ये दे देंगे। और इसको ये देख सकते हैं जीवाणु कितना बड़ा बड़ा होता है, कितना खतरनाक होता है। आप देख सकते हैं। तो तमाम तरह का, इसीलिए आपका पैर इतना मोटा होता है। बहुत जीवाणु जो होते हैं, कीड़े होते हैं, काफ़ी स्ट्रांग रहते हैं, बड़े रहते हैं साइज में, इसलिए आपका पैर बहुत ज़्यादा फूलता है।
तो बस आज के खास वीडियो में इतना ही। इस दही और केले का प्रयोग आपको नहीं करनी चाहिए। दही केले खाने के बाद में आपको जार बुखार आ सकता है, अटैक कर सकता है। बरसाती पानी से आपको बचनी चाहिए। मच्छर के काटने से बचने के लिए हमेशा मस्किटो नेट मच्छरदानी का प्रयोग जरूर करिए इसे बचने के लिए, अन्यथा आपको बार बार अटैक करता रहेगा। और किसी भी तरह का आपको सलाह की ज़रूरत है फाइलेरिया में और चाहते हैं कि जड़ से समाप्त हो जाए तो मेरा व्हाट्सएप नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर राय ले सकते हैं। यदि ये नंबर बिजी हो तो दूसरा नंबर आप नोट कर सकते हैं, seven zero seven double zero triple three four two. तो फाइलेरिया आपको सौ प्रतिशत ठीक होगा। कई लोग मिलिट्री आर्मी का भी तैयारी करते हैं, पैर फूल जाता है, उनके लिए परेशानी के कारण बनता है। तो पहले अपना उपचार कराइए, फिर अपने बहाली के फेल में लगिएगा। तो हम समझते हैं कि समय से अगर इलाज करा लेते हैं तो मिलिट्री आर्मी पुलिस विभाग में आपको बहाल होने से कोई नहीं रोकेगा। तो उसका ट्रीटमेंट आप करा सकते हैं अस्थायी तौर पर, नहीं तो आप हेट्राजन बेनोसाइड फोर्ट एल्बेंडाजोल से टेम्पोररी आपको तो ठीक करता ही है और अंदर अंदर धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते एक दिन पैर आपका हाथी के समान हो जाएगा और इतना ज़िंदगी कष्टकारी हो जाएगा कि आप सोचे भी नहीं होंगे। तो आज के खास वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।